नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 25 फरवरी रविवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान के मुख्यमंत्री bhajanlalsharma और केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत शनिवार से दो दिवसीय एआरसीपी धन्यवाद यात्रा पर हैं। आभार यात्रा की शुरुआत अलवर जिले के बड़ौदा में से हुई। इस मौके पर सीएम bhajanlalsharma ने congress पर जमकर हमला बोला। साथ ही सीएम ने राहुल गांधी से पूछा कि भारत कहां से टूट रहा है। बड़ौदा में, में आयोजित पहली धन्यवाद यात्रा को संबोधित करते हुए सीएम bhajanlalsharma ने कहा कि जब जब bjp की सरकार आती है कोई ना कोई अच्छा काम होता है। नदियों से नदियों को जोड़ना पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी का सपना था। इसके लिए उन्होंने साल 2003-4 में काम भी शुरू कर दिया था, लेकिन कुछ दिनों बाद ही congress की सरकार आ गई और नदियों से नदियों को जोड़ने का काम पूरी तरह से बंद हो गया। तीन नए आपराधिक कानून 1 जुलाई 2024 से लागू हो जाएंगे। सरकार ने शनिवार को इससे जुड़ी अधिसूचना जारी कर दी। यानी अब इंडियन पीनल कोड की जगह भारतीय न्याय संहिता, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की जगह भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और एविडेंस एक्ट की जगह भारतीय साक्ष्य अधिनियम लागू हो जाएगा। नए कानून से लागू होने के बाद जो धाराएं अपराध की पहचान बन चुकी थी उनमें भी बदलाव होगा, जैसे कि हत्या के लिए लगाई जाने वाली आईपीसी की धारा 302 अब धारा 101 कहलाएगी। ठगी के लिए लगाई जाने वाली धारा 420 अब धारा 316 होगी। हत्या के प्रयास के लिए लगाई जाने वाली धारा 307 अब धारा 109 कहलाएगी। वहीं दुष्कर्म के लिए लगाई जाने वाली धारा 376 अब धारा 63 होगी। हालांकि हिट एंड रन केस का संबंधित प्रावधान तुरंत लागू नहीं होगा। केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने जनवरी में कहा था कि भारतीय न्याय संहिता की धारा 106(2 को लागू करने का फैसला अखिल भारतीय मोटर ट्रांसपोर्ट congress से सलाह के बाद ही लिया जाएगा। जयपुर के पंजाब नेशनल बैंक में लूट की कोशिश करने वाले बदमाशों ने पुलिस पूछताछ में कई खुलासे किए हैं। दोनों बदमाशों ने जयपुर में पहले हो चुकी दो बैंक में भी लूट की वारदात करना कबूल किया है। इनमें 2022 में विधायकपुरी थाना इलाके में हुई सेंट्रल बैंक और 2023 में श्यामनगर थाना इलाके में इंडियन ओवरसीज बैंक की वारदात शामिल हैं। दोनों आरोपी बहुत ही शातिर हैं, जो लग्जरी लाइफ जीने के लिए वारदात करते थे। किसी को शक न हो इसके लिए जयपुर के सिविल लाइंस में मकान भी किराए पर ले रखा था। दोनों ने एक देसी पिस्टल भी खरीद रखी थी, इसी से लूट को अंजाम दिया। लोकसभा चुनाव को लेकर राज्य के प्रभारी और सह प्रभारी की बैठक में bjp ने बड़ा फैसला लिया है। दिल्ली bjp मुख्यालय पर राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की अध्यक्षता में हुई इस बैठक में प्रभारियों और सह प्रभारियों को सरकार की नीतियों को जनता के बीच ले जाने का निर्देश दिया गया है। बताया जा रहा है कि इस बैठक में राजस्थान प्रभारी अरुण सिंह और सह प्रभारी विजय राहटकर सभी राज्यों के प्रभारी मौजूद रहे। मीटिंग में चुनाव के bjp के 370 सीटें और एनडीए के 400 सीटें हासिल करने के लिए अगले दो माह तक जमीनी स्तर पर काम करने पर जोर दिया गया।
यूपी में राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा दूसरे चरण में मुरादाबाद, अमरोहा के बाद संभल पहुँची। शनिवार को राहुल के साथ प्रियंका गांधी मुरादाबाद से फतेहपुर सीकरी तक यात्रा कर रही हैं। मुरादाबाद में राहुल ने लोगों से पूछा, मुझे बताओ हिंदुस्तान के एयरपोर्ट किसके नाम पर हैं? हिंदुस्तान के बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर किसको दिए जाते हैं? हिंदुस्तान के पावर प्लांट किसके हाथ में हैं? सरकार आपकी जेब काटने का काम करती है। दरअसल इक्कीस फरवरी को कानपुर पहुँचने के बाद यात्रा रुक गई थी। दो दिन के ब्रेक के बाद यात्रा 24 फरवरी को मुरादाबाद से फिर से शुरू हुई। किसान महापंचायत की तरफ से टोंक जिले से 106 ट्रैक्टरों के द्वारा जयपुर कूच किया गया था, जिन्हें पुलिस थाना बरौनी के क्षेत्र में रोकने पर पड़ाव डाला गया, जो कि रात साढ़े बारह बजे तक चला था। किसान महापंचायत के राष्ट्रीय अध्यक्ष रामपाल जाट और अजमेर के महामंत्री रामेश्वर कटसुरा की गिरफ्तारी के कारण 21 फरवरी को अजमेर जिले से ट्रैक्टर कूच नहीं हो सका था। अब वहीं कूच 11 मार्च सोमवार को अजमेर जिले से आरंभ होगा। इसमें अजमेर, दूदू एवं जयपुर जिले के किसान ट्रैक्टर से जयपुर पहुंचेंगे। राजस्थान के मुख्यमंत्री bhajanlal sharma आज रविवार को धौलपुर से रवाना होकर करौली गंगापुर सिटी होते हुए दोपहर तीन बजे मलारना डूंगर के भाड़ौती मोड़ पहुंचेंगे। लालसोट कोटा मेगा हाईवे स्थित मलारना चौक महात्मा गांधी राजकीय विद्यालय के खेल मैदान में मुख्यमंत्री bhajanlal sharma ईआरसीपी आभार सभा को संबोधित करेंगे। यूपी पुलिस भर्ती परीक्षा रद्द कर दी गई है। पेपर लीक होने का आरोप लगाकर पूरे प्रदेश में छात्र प्रदर्शन कर रहे थे। इसके बाद शनिवार 24 फरवरी को यूपी सरकार ने परीक्षा कैंसिल करने का फैसला लिया। छह महीने में फिर से परीक्षा होगी। सत्रह अठारह फरवरी को यूपी के पिछहत्तर जिलों में परीक्षा हुई थी। इसमें 48 लाख से ज्यादा छात्र शामिल हुए थे। पुलिस भर्ती में साठ हजार दो सौ चौवालीस पद थे। परीक्षा के दौरान दो सौ सतासी सॉल्वर और उनकी गैंग से जुड़े लोग पकड़े गए थे। छात्रों का आरोप था कि परीक्षा से एक दिन पहले ही पेपर व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप्स में सर्कुलेट हो रहा था। जयपुर विकास प्राधिकरण ने प्रदेश की पहली लैंड पूलिंग स्कीम को लेकर ड्राफ्ट प्लान जारी कर दिया है। पुरानी टोंक रोड पर ग्राम शिवदासपुरा, चंदलाई और बरखेड़ा में ये स्कीम प्रस्तावित है। लगभग एक सौ तिरसठ पॉइंट पाँच हेक्टेयर भूमि पर लैंड पूलिंग स्कीम प्रस्तावित है, जिसे धरातल पर उतारने के लिए कुल 223 करोड़ रुपए खर्च किए जाएँगे। इससे सड़क, रोड, लाइट, पेयजल जैसी मूलभूत सुविधाओं को विकसित किया जाएगा। ऐसे में अब इस प्लान को लेकर अगले 30 दिनों में प्रस्तावित स्कीम को लेकर आपत्ति और सुझाव दिए जा सकेंगे। राजस्थान में आने वाले दिनों में फिर से मौसम बदल सकता है। अगले सात दिनों में राज्य में दो अलग अलग वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिव हो रहे हैं। पहला पहला सिस्टम 26 और 27 फरवरी को एक्टिव होने वाला है। इसमें 15 जिलों में बारिश हो सकती है। वहीं दूसरा सिस्टम एक और 2 मार्च को एक्टिव होगा। इसमें बारिश के साथ ओले गिरने की संभावना है। भारतीय मौसम केंद्र के अनुसार राजस्थान में आने वाले वक्त में दो वेदर सिस्टम एक्टिव होंगे। जो पहला सिस्टम हो रहा है, इससे प्रदेश में बादलों की आवाजाही के साथ हल्की बारिश होने की संभावना है।
दौसा में पशुपालन विभाग के ऑफिस से शनिवार को पांच मोबाइल वेटरनरी यूनिट वाहनों को पूर्व विधायक शंकर शर्मा और भाजपा जिलाध्यक्ष प्रभुदयाल शर्मा ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। पूर्व विधायक ने कहा कि जिले के ग्रामीण क्षेत्रों में पशुपालकों को घर पर पशु चिकित्सा उपलब्ध करवाने की दृष्टि से मोबाइल वेटरनरी यूनिट वाहनों का संचालन केंद्रीय परिवर्तित योजना के तहत किया जा रहा है। इस योजना से ग्रामीण क्षेत्रों में पशुपालकों को पशुओं के उपचार के लिए बेहतर सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। गेहूं की फसल बेचने के लिए किसानों को मंडी और अन्य व्यापारियों के पास चक्कर नहीं लगाने होंगे। भारतीय खाद्य निगम मंडल कार्यालय अजमेर के अधीनस्थ राजस्व जिलों अजमेर, भीलवाड़ा, पाली और नागौर में रबी विपणन वर्ष 2024-25 के तहत समर्थन मूल्य पर गेहूं की खरीद की जाएगी। इसके लिए भारतीय खाद्य मंडल कार्यालय अजमेर की ओर से अजमेर, भीलवाड़ा, पाली और नागौर जिलों में 16 खरीद केंद्र संचालित किए जाएंगे, जो पिछले साल से दोगुने हैं। अजमेर मंडल के छह अमृत भारत स्टेशनों एवं सत्तर रेल फ्लाईओवर अंडरपास का शिलान्यास व लोकार्पण 26 फरवरी को होगा। मंडल रेल प्रबंधक राजीव धनखड़ ने यह जानकारी दी। धनखड़ ने कहा कि वर्तमान में अजमेर मंडल सहित उत्तर पश्चिम रेलवे में रेल विकास की विभिन्न परियोजनाओं की कार्य प्रगति पर हैं। इसी कड़ी में जयपुर मंडल के छह स्टेशनों को अमृत स्टेशन के रूप में विकास एवं सत्रह आरओबी और आरयूबी सबवे का शिलान्यास व लोकार्पण प्रधानमंत्री narendra modi 26 फरवरी 2024 को करेंगे। राजस्थान चिकित्सा विभाग की भर्तियों को लेकर सीएम और चिकित्सा मंत्री के तेजी दिखाने के बाद अब सीफू प्रशासन भी एक्शन मोड में आ गया है। अब तक आठ कैडर की भर्तियों में चयनित अभ्यर्थियों के दस्तावेज सत्यापन को लेकर चल रही कवायद के बीच सीफू ने पैटर्न बदल लिया है। चिकित्सा विभाग ने बाहरी राज्यों से पढ़ाई करने आने वाले विद्यार्थियों के दस्तावेजों की जांच के लिए अलग अलग राज्यों में टीम भेजने का फैसला लिया है। पहले चरण में चिकित्सा विभाग ने तीन भर्तियों के चयनितों के दस्तावेज के लिए टीम सात दिन में रिपोर्ट देगी। ऐसे में इन भर्तियों का परिणाम इस महीने के आखिर या मार्च के पहले सप्ताह में जारी हो सकता है। नागौर में संयुक्त किसान मोर्चा के राष्ट्रीय आह्वान पर भारतीय किसान यूनियन की स्थानीय बैठक हुई। बैठक में 26 फरवरी को किसानों की मांगों के समर्थन में ट्रैक्टर रैली निकालने का निर्णय लिया गया। यूनियन के जिला अध्यक्ष अर्जुन राम लोमरोड ने बताया कि किसान ट्रैक्टर रैली की तैयारी को लेकर नागौर शहर का रूट मैप और समय तय किया गया है। जिले के किसान 26 फरवरी को पशु प्रदर्शनी स्थल पर एकत्रित होंगे। इसके बाद शहर में ट्रैक्टर रैली निकाली जाएगी। तो फिलहाल खास खबरों में इतना ही। ताज़ा खबरों की जानकारी के लिए देखते रहिए SBT News. धन्यवाद।